दोस्तो हमारे चैनल घरेलू नस्के को लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं सहद और लोंग साथ में खाने के फाइदों के बारे में बात करेंगे दोस्तो सहद का सेवन सेषद को कई लाप पहुचाता है क्योंकि सहद ओस्दिय गुणों से भरपूर होता है लेकिन क्या आपने कभी सहद का लोंग के साथ सेवन किया है सहद और लोंग का एक साथ सेवन स्वास्ते के लिए काफी फायदेवन माना जाता है क्योंकि सहद की तरहे लोंग भी ओस्दिय गुणों से भरपूर होता है सहद और लोंग का एक साथ सेवन करने से स्वास्ते संबंदी कई समस्याओं से चुटकारा मिलता है क्योंकि सहद में प्रोटेन, विटामिन, A, B, C, आएरन, मेगनीशम, केलस्यम, फोसपोरस, पोटेशम जैसे तत्व पाई जाते हैं तो वहीं लोग केलस्यम, आएरन, मेगनीशम, फोसपोरस, पोटेशम, सोडियम और जिंक जैसे तत्व से बर्पूर होता हैं जो स्वास्ते के लिहास से काफी लाबदायक साबित होते हैं दोस्तो आईए जानते हैं सहद और लोंग साथ में खाने के फाइदों के बारे में सर्दी जुखाम में फाइदेमंद दोस्तो सर्दी जुखाम की सिकायत होने पर सहद और लोंग का साथ में सेवन काफी फाइदिमन माना जाता है क्योंकि सहद और लोंग एंटी बैक्टीरल और एंटी वाइरल गुनों से बरपूर होता है जो सर्दी जुखाम को दूर करने में मददगार साबित होता है वजन कम करने में मददगार दोस्तु अगर आप अपना वजन कम करना चाते हैं तो आपको सहद और लोंग का एक साथ सेवन करना चाहिए क्योंकि इसका सेवन करने से मेटाबोलिजम बुष्ट होता है और वजन कम करने में मदद मिलती है इसके लिए आप लोंग और सहद के चाय का सेवन कर सकते हैं मूँ में चाले की समस्या होती है दूर दोस्तो मूँ में चाले की सिकात होने पर खाने पीने में काफी परेसानियों का सामना करना पड़ता है लेकिन चाले की समस्या होने पर अगर आप एक चम्मच सहद में लोंग का पावडर मिला कर परभावित जगय पर लगाते हैं तो इससे चाले की समस्या दूर होती है इम्मुनिटी होती है मजबूत दोस्तो सहद और लोंग एंटी ओक्सिडेंट और एंटी बैक्टीरियल गुणों से भरपूर होते हैं इसलिए अगर आप सहद और लोंग के मिसरन का सेवन करते हैं तो इससे इम्मुनिटी मजबूत होती हैं जिससे आप वाइरस और बैक्टीरिया की चपेट में आने से बच सकते हैं लीवर के लिए फाइदिमंद दोस्तो सहद और लोंग का सेवन लीवर के लिए काफी फाइदिमंद माना जाता हैं क्योंकि इस मिसरन का सेवन लीवर को डिटोक्सी फाई करने में मदद करता हैं जिससे लीवर स्वस्त रहता है और लीवर समंदी बीमारियों का जोखिम कम होता हैं गले के लिए फाइदिमन्द दोस्तो गले में सूजन और दर्द की सिकायत होने पर लोंग और सहद का मिसरन का सेवन फाइदिमन माना जाता हैं क्योंकि लोंग और सहद में एंटी ओक्सिडेंट और एंटी इंफलामेटरी गुण मोजुद होता हैं जो दर्द और सूजन को कम करने में मदद करता हैं दोस् झाल झाल